बॉलीवुड एक्टर टाइगर श्रॉफ की एक्शन फिल्म बागी 3 के ट्रेलर का फैंस को लंबे समय से इंतजार था और आज ये इंतजार पूरा हो गया है। बागी 3 का ट्रेलर रिलीज हो गया है, जो कि फैंस के द्वारा काफी पसंद भी किया जा रहा है। ट्रेलर में टाइगर श्रॉफ अपने जबरदस्त एक्शन अंदाज में नजर आ रहे हैं। ट्रेलर पूरी तरह से फाइट सीन से भरा हुआ है। एक्शन सीन के साथ साथ ट्रेलर में बम, गोले, गनमशीन, हेलीकॉप्टर, यहां तक कि तोप तक का इस्तेमाल किया गया है। टाइगर ने अपनी एक्शन की परंपरा को इस फिल्म में भी बखूबी निभाया है। टाइगर की शानदार बॉडी ट्रेलर को और भी दमदार बना रही है। ट्रेलर को देखने से कहानी थोड़ी-थोड़ी समझ में आने लगती है। यह फिल्म दो भाइयों रोनी और विक्रम पर बेस्ड है, जिसमें रोनी का किरदार टाइगर श्रॉफ और विक्रम का किरदार riteish deshmukh निभा रहे हैं। riteish deshmukh इसमें एक पुलिस वाले के तौर पर नजर आने वाले हैं। वहीं ट्रेलर में रोनी अपने भाई को हर मुसीबत से बचाता हुआ दिख रहा है। रोनी का भाई दूसरे देश में फंस गया है और वह उसे बचाने के लिए पूरे देश से भिड़ने के लिए तैयार है। ट्रेलर की शुरुआत ही टाइगर के इस डायलॉग से होती है, लोग रिश्तों में हदें पार करते हैं, मेरा एक रिश्ता था जिसके लिए मैंने सरहदें पार कर दी। दूसरे देश में फंसे अपने भाई को बचाने के लिए रोनी पूरे देश से टकराने के लिए तैयार है। पूरे ट्रेलर में एक्शन की भरमार देखने को मिल रही है, जिससे पता चलता है कि वाकई इस बार यह कोई मामूली लड़ाई नहीं बल्कि वॉर होगा। बता दें कि फिल्म में टाइगर श्रॉफ, riteish deshmukh और shraddha kapoor मुख्य भूमिका में नजर आएंगे। इसके अलावा जैकी श्रॉफ भी इस फिल्म में टाइगर और रितेश के पिता का किरदार निभाएंगे। फिल्म 6 मार्च को सिनेमाघरों में लगेगी।